नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका फिर से इस चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया हो अब तक तो सोचे मत बटन दबाईए और वीडियो को लाइक करना ना भूले तो हाँ जी T20 World Cup का Main Round याने की Super 12 बस कुछी दिनों में शूरू होने वाला है और मैंने सोचा कि आपको बता दूँ कि मेरे हिसाब से कौन से चार टीम टॉर्नमेंट के सेमी फाइनल्स तक पहुंच सकते हैं तो बिना किसी देरी की चलिए सीधे मुद्दे पे आते हैं अब हालांके ऑस्ट्रेलिया ICC T20 रैंकिंग्स टेबल पे चटे नंबर पर है मगर मैं इन्हें फेवरिट समझता हूँ क्यूंकि एक तो ये टॉर्नमेंट घर पे खेलेंगे उपर से डिफेंडिंग चैंपियंज भी हैं याने कि दे नो हाव तो विन और इनका घर पे T20 र को देखें तो खुद के कंडिशन्स के हिसाब से खतरनाफ प्लेयर्स हैं इनके पास और फिर इस साल के सबसे सफ़ल T20 फिनिशर्स में से एक भी हैं मैथ्यू वेड अज वेल एस वन अगूलेस्ट हैड्स और बिगज़ सिक्स हिटर्स इन ग्लोबल T20 लीग तिम डेविड डेविड वर्नर वापस फॉर्म में आ गए हैं जो के बाकी टीमों के लिए खतरे की निशानी हैं और इस स्कौर्ट के बोलर्स को देखकर मुझे ता लगता है कि आस्ट्रेलिया के पास बहुत बढ़िया लाइन अप है शायद सभी समझते हैं कि आस्ट्रेलिया के अंदर पेस बोलर्स सबसे ज़्यादा विकेड लेते हैं मगर मैं कहता हूँ दोस्तों कि इस वर्ल्ल कप में रिस स्पिनर्स का योगदान काफी होगा तो इस लिहाज से आडम जैंपा एक डेंजरिस बोलर है और फिर क्योंकि ये वर्ल कप एरन फिंच का आखरी टॉर्नमेंट है आस्ट्रेलिया के लिए तो टीम के पास इतने बड़े प्लेयर को अलविदा करने की खास वज़े भी तो है तो अगर आप मुझसे पूछेंगे तो आस्ट्रेलिया कें डेफिनिटली डिफेंड देर टाइटल इस टाइम अगर इनसे अच्छी कोई टीम है तो मेरे इसाब से वो हैं इंगलेंड ये भी T20 रैंकिंग्स पे दूसरे स्थान पे हैं और जिस तरह से ये टीम अपनी ODI औ और T20 क्रिकेट खेलती है ये इन्हे सारे टोर्नमेंट्स में टॉप की टीम बनाती है इस फॉर्माट के सबसे अच्छे ओपनर है इनके पास चॉस बटलर और गेम के सबसे लंबे चक्के मारने वाले बैसमन लियम लिविंग्स्टन उपर से अलिक्स हेल्स है जो T20 फॉर्म में क्या ही कहना डावीन मलान फॉर्म में आये हैं जो कि बहुत डेंजरिस है सामने के टीम्स के लिए फिर क्रिस चोर्डन डेविड विली आदिल राशिद और रीस टॉपली जैसे एक्सपिरियन्स बोलर्स हैं मार्क वूड का पेस और बाउंस सैम करन का ओल राउंड टैल जो बड़ी लंबी गेन टांगते हैं और एक भैतरीन फील्डर मी हैं तो ये रही बात दोस्तों सिर्फ टैलेंट की मगर आप ये भी देखिए कि इंग्लेंड के कितने प्लेयर्स दुनिया के अलग T20 लीग्स केलते हैं जिससे इतना एक्सपोजर मिलता है कि आप उस पे को आस्ट्रेलिया और इंग्लिंड है मगर क्योंके नुजेलिंड की टीमें हमेशा वर्ल्ल कप्स में टक कर देती आएं तो अगर ये इन दो टीमों में से एक को बाहर कर दें तो फिर मैं इतना सप्राइज नहीं रहूँगा बट ग्रूप वन से मेरे टॉप टू टीम्स हैं आस्ट्रेलिया और सबसे स्ट्रॉंगेस टीम एंग्लिंड अब नज़र डालते हैं दूसरे ग्रूप पे जिसमें से मुझे लगता है कि शायद पाकिस्तान फाइनल फॉर तक कहुंच है अगर जो इनके बोलर्स ने उस लेवल का प्रदर्शन दिया जो हम सब जानते हैं कि वो दे सकते हैं मगर जिस टीम के ओपनर्स उनके स्ट्रेंग्ट और वीक्निस दोनों हैं उस टीम के बारे में कुछ सटीक प्रिटिक्शन देना आसान नहीं है T20 फॉर्मैट के टॉप रैंक बैस्मिन मुहमद रिजवान और कप्तान बाबर आजम इस टीम के बेस्ट बल्ले बाज हैं मगर इनके बाद एक भी ऐसा खिलाडी नहीं है जो फॉर्म में है या जिसके पास ज्यादा गेंदे खेलने का एक्सपिरियंस क्योंकि इतनी बार रिजवान और बाबर ने अच्छी पार्टनर्शिप दी है इस टीम को और इतने ओवर्स एक साथ खेले हैं कि बाकी के बैस्मिन को ज्यादा चांसेज नहीं मिलें और जब मिले हैं तो बहुत ही कम बैस्मिन ने कुछ खास कर दिखाया कोई सेट नमबर थ्री नहीं है कोई सेट नमबर फॉर नहीं है आसिफ अली एक समय पे टी ट्वेंटी फॉर्मैट के सबसे अच्छे फिनिशर्स में से एक थे मगर वो भी फॉर्म खोच चुके हैं और जिस तरह से रिजवान और बाबर खेलते हैं मेरे साब से ये पाकिस्तान को 190 और उससे उपर के टोटल्स बनाने के चांसे कम देते हैं मगर दोस्तों आकर ये पाकिस्तान है बहुत बहुत टैलेंट है बहुत अच्छी बोलिंग अटैक है शाहीन आफरीदी वापस आगए है इनके पास फिर शादाब खान, हारिस रॉफ और मुहम्मद हसने जैसे प्लेयर्स हैं जो बी बी एल खेल खेल चुके हैं तो इंडिया पाँच टीमों के साथ खेलेगी अपने ग्रूप से पाकिस्तान, साथ आफ्रिका और बंगलादेश फिर ग्रूप A के रॉनर अप और ग्रूप B के विनर से अब पलसों तक तो मुझे नो डाउट था कि ग्रूप A का विनर श्रीलंका होगा मगर नमीबिया से हारने के बाद अभी ये कहना मुश्किल है कि दसुन श्रीलंका के टीम आगे जाएगी अगर श्रीलंका ने अपने कॉलिफाइं ग्रूप को टॉप किया तो इंडिया के उन से खेलने के चांसे सिर्फ सेमी फाइनल स्टेज में होगी अगर जो दोनों वहाँ तक पहुँचे तो और अगर श्रीलंका वाकरी में टॉप करती है अपनी ग्रूप तो मोस्ट लाइक्ली ये होगा कि इंडिया नमीबिया और वेस्ट इंडीज के साथ खेलेगी और ग्रूप टू से इंडिया और पाकिस्तान ही आगे जाएंगे रुविक शर्मा की टीम की बात करें तो ये बैटिंग में जबर्दस्त हैं और बोलिंग में बहुत कमजोर अगर रोहित, राहुल, विराट, सूर्य कुमार, हर्देक, डिपाखुडा, दिनेश कार्तिक और कॉर्स रिशापंत अपने काबलियत से खेले तो ये टीम हर मैच में दोस्तों 200 बना सकती है मगर जिस तरह से डेट बोलिंग में प्रॉब्लम्स हैं ये टीम 201 भी दे सकती है अराम से ये फिकर है मुझे इस भारतिय टीम को लेकर सूर्या इस फॉर्मैट के बेस्ट बैट्समन है, इसने मुझे कोई शक नहीं है विराट का वापस फॉर्म में आना बहुत अच्छी कबर है रोहित के पास भले ही इस साल केवल दो T2050 हो मगर वो बहुत बार पावर प्ले के अंदर तेजी से स्टार्ट डेच चुके है जो कि मेरा मानना है उनका काम हो गया है राहूल की स्ट्राइट केट को लेकर अभी तक कुछ डिबेट चल रही है मगर उनके टैनन्ट पे डाउट नहीं है फिर हरदिक जैसे हिटर आपके पास नमबर पांच पे हो तो कमार की बात है और कार्टिक का फिनिशर रोल बहुत इंपोर्टन्ट है पर जैस्परीर भुमरा का ना होना एक बहुत बड़ा सेट पैक है और फिर जब हर्शल पतेल का फॉर्म लापता हो गया हो जब भुवनेशर कुमार आखरी के ओवर्ज में महेंगे थाबित हो रहे है जब यूजरेंदर चहल की परफॉर्मेंसेज उपर नीचे हो रहे है और अर्शदीब सिंग के पास ऑस्ट्रेलियन कंडिशिन का एक्स्पिरियंस नहीं है तो दोस्तों सीधी सी बात है कि बोलिंग प्रॉब्लम है इस टीम की अब देखना ये है कि क्या मोहमद शामी के प्रैक्टिस मैच से एकलोता ओवर के बाद टीम इने सीधे 11 में डालती है पाकिस्तान मैच में इस संडे चार गेंदों में चार विकेट लेना बहुत बड़ी बात होती है और इंडिया ने आखिर वो प्रैक्टिस मैच जीता भी और स्टेलिया के अगेंस्ट जहां एक समय लग रहा था कि हारेगी मैच से पहले रोईट ने कहा कि हमें मालू है कि बेस्ट 11 क्या है पर जिस तरह का ओवर डाला शामी ने मैच जिता कर अब शायद वो समय से पहले नजर आएंगे वर्ल काप में कुनोस तहां दोस्तों अगर किसी तरह बोलर्ज ने अपना काम करना शुरू किया तो टैलन्ट के बेसिस पे ये टीम कुछ कर दिखा सकती है वर्ल काप में बहुत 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 इंपोर्टन्ट है कि भरतिया टीम बाइलैटरल बुलीज का टैग हटातर एक वर्ल काप में परफॉर्म करें चूंकि नौ साल हो गए है किसी भी इंडियन टीम को एक ICC ट्रोफी जीतरी हुए क्या रोट की टीम टॉक फॉर की टीम है हाँ जरूर मगर बोलर्ष को हर मैच में सामने की टीम के विकेट्स लेने पड़ेंगे नहीं तो फाइनल फॉर पहुंचना असंभव है what do you think, आपको क्या लगता है, कौन है वर्ल्लकप फेवरिट, कौन सी टीम हैं, जो टॉक फोर बनेगी, let me know by commenting below, और मैं आप से मिलता हूँ बहुत जल्द एक नए ट्वेंटी वर्ल्लकप वीडियो को लेकर, टेक केर, गुद बाई